Chapter number nine NCERT, some applications of trigonometry. देखिए, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले जो हमने चैप्टर नंबर एट किया था, इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, वहाँ पर हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ के बारे में देखा था। छः रेशियोज़ पढ़ी थी और हमने पढ़ा था कि वो जो सारी रेशियोज़ हैं वो जो है राइट एंगल ट्रायंगल में हम यूज़ करते हैं। उसके बाद में कुछ क्वेश्चंस भी अटैम्प्ट करें। अब हम बात कर रहे हैं कि जो ट्रिग्नोमेट्री है उसका यूज़ हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं। उसमें से जो बेसिक है हमारा इस चैप्टर में वो एक ये है कि हमारे पास कोई भी एक पोल या कोई बिल्डिंग इस तरीके से हमें दिया होगा, ठीक है। हो सकता है उस बिल्डिंग के ऊपर हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट हो, जैसे हमने यहाँ पर बना दिया, ये मान लीजिए कोई बिल्डिंग है या पोल है, इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है। हम क्या करेंगे, इस बिल्डिंग की हाइट फाइंड आउट करना चाहते हैं और मान लीजिए कि यहाँ पर हम खड़े हैं, ये कोई ऑब्जर्वर है, ये उसकी आई यहाँ पर है। अब ये ऑब्जर्वर है और ये उसकी आई है, तो हमने क्या फाइंड आउट करना है पहले तो कि इसकी हाइट क्या हो सकती है और दूसरा इस ऑब्जर्वर से इस बिल्डिंग की डिस्टेंस क्या होगी, ठीक है। तो हम इस यहाँ पर क्या पढ़ेंगे, we will see how trigonometry is used for finding the heights and the distance of various objects without actually measuring them. मतलब बिना इनको जो है स्केल की हेल्प से मेजर करें, हम ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ करके इसकी हाइट और ये डिस्टेंस जो है वो फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। हमारे पास उससे पहले दो डेफिनेशन है, एक तो एंगल ऑफ एलिवेशन और एक होता है angle of depression. Angle of elevation पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए लाइन ऑफ साइट क्या होती है। देखिए, ये मैंने कहा कि कोई भी एक पोल या कोई बिल्डिंग है, इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, यहाँ कोई ऑब्जर्वर है, ये उसकी आई है, यहाँ से ऑब्जर्वर जो है इस ऑब्जेक्ट को देख रहा है। तो हम क्या कर रहे हैं कि इस आई को, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट के साथ में एक स्ट्रेट लाइन की हेल्प से ज्वाइन कर देते हैं। ये जो स्ट्रेट लाइन होती है इसी को क्या कहा जाता है, लाइन ऑफ साइट। क्लियर है? It is the line drawn from the eye, from the eye of the observer to the point in the object viewed by the observer. तो इस स्ट्रेट लाइन को क्या कहा जाता है, लाइन ऑफ साइट। इसके बाद में हम बात करते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। देखिए, and angle of elevation of the point viewed, ये जो है पॉइंट जिसको हमने हम देख देख रहे हैं, the angle of elevation of the point viewed is the angle formed by the line of sight with the horizontal when the point being viewed is above the horizontal level. देखिए, ये जो पॉइंट है, हम कह रहे हैं कि ये हमारी ऑब्जर्वर की आई थी, इसके कोरस्पॉन्डिंग ये जो है ये हॉरिजॉन्टल लेवल हो गया, ठीक है, हॉरिजॉन्टल इसी को कहते हैं। इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्ट है तो हम क्या करेंगे, हम ऊपर की तरफ देखेंगे। ऊपर की तरफ देखा तो ये लाइन ऑफ साइट है, ये लाइन ऑफ साइट इस हॉरिजॉन्टल के साथ जो भी एंगल बनाएगी, ये जो एंगल है इसी को क्या कहा जाता है, एंगल ऑफ एलिवेशन। क्लियर है चीज़ें?
इसके बाद में बात करते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन की। The angle of depression of a point, ये मान लीजिए डायग्राम है, ये हम क्या कर रहे हैं अब इस ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं और ऊपर से देख रहे हैं, मतलब ऑब्जर्वर अब की बार किसी बिल्डिंग, किसी टावर के ऊपर बैठा हुआ है और वो नीचे की तरफ किसी ऑब्जेक्ट को देखेगा। तो क्या रहेगा, देखिए इस आई के कोरस्पॉन्डिंग ये जो है स्ट्रेट लाइन, ये हॉरिजॉन्टल लेवल रहेगा। The angle of depression of a point on the object being viewed in the is the angle formed by the line of sight with the horizontal when the point is below the horizontal level. अब की बार क्या है, देखिए ये हॉरिजॉन्टल लेवल था, इससे नीचे है हमारा पॉइंट। अब जब यहाँ से इस पॉइंट को देख रहे हैं तो इसको जब स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करेंगे तो ये लाइन ऑफ साइट रहेगी। अब ये जो लाइन ऑफ साइट है ये इस हॉरिजॉन्टल लेवल के साथ में जो भी एंगल बनाएगी इसी को क्या कहा जाता है, एंगल ऑफ डिप्रेशन। तो अब की बार क्या रहेगा, एंगल ऑफ डिप्रेशन कब बनता है, जब ऑब्जर्वर जो है वो ऊपर से हॉरिजॉन्टल लेवल से नीचे की तरफ, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ किसी ऑब्जेक्ट को देखता है, तब क्या बनता है आपका यहाँ पर एंगल ऑफ डिप्रेशन। ठीक है, देखिए यहाँ पर ये और ये दोनों स्ट्रेट लाइन है और पैरेलल है, क्योंकि ये भी हॉरिजॉन्टल है, ये भी हॉरिजॉन्टल है, ये पैरेलल है, ये कोई भी आपकी ट्रांसवर्सल है, तो ये एंगल और ये एंगल ये दोनों क्या रहेंगे आपके, इक्वल रहेंगे। क्यों रहेंगे, कोई भी दो स्ट्रेट लाइन को जब कोई एक ट्रांसवर्सल जो है वो कट करती है तो ये जो है अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, और वो क्या होते हैं, इक्वल। तो हम यहाँ से ऐसे भी कह सकते हैं कि इसके कोरस्पॉन्डिंग जब ऊपर देखेंगे हम तो ये जो है आपका एंगल ऑफ एलिवेशन का भी काम करेगा। क्लियर है, ये एंगल क्या होते हैं, दोनों इक्वल होते हैं। और यहाँ से अगर ऊपर की तरफ देखें ऑब्जेक्ट को तो ये जो है आपका किसका काम करता है, एंगल ऑफ एलिवेशन का। तो एंगल ऑफ एलिवेशन और एंगल ऑफ डिप्रेशन, ये दो डेफिनेशंस आपको क्लियर होनी चाहिए। इसके बाद में हम इसके बेस कोई एक क्वेश्चन कर लेते हैं। देखिए, a tower stands vertically on the ground. एक हमारे पास ये ग्राउंड लेवल है, इसके ऊपर कोई टावर खड़ा है बिल्कुल सीधा, ये आपका टावर हो गया। From a point on the ground which is 15 metre away from the foot of the tower. ये फुट ऑफ the tower है, इससे 15 मीटर डिस्टेंस के ऊपर ग्राउंड के ऊपर कोई पॉइंट है जिसको हमने मान लिया ये, इसको नाम दे दिया ए, इसको नाम दे दिया बी। इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो उसने कितनी बता रखी है यहाँ पर, 15 metre. The angle of elevation of the top of the tower, देखिए टॉप ऑफ the tower यही है, अगर इस पॉइंट से टॉप ऑफ the tower को देखा जाए तो ये जो है आपकी लाइन ऑफ साइट बनेगी इस तरीके से। इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया सी। ये क्या कह रहा है, the angle of elevation of the top of the tower is found to be 60 degree. Angle of elevation अब यही रहेगा 60 डिग्री।
क्लियर है? यहाँ से ऊपर की तरफ देख रहे हैं इस पॉइंट से, तो इस पॉइंट से हॉरिजॉन्टल लेवल तो यही हो गया, ये लाइन ऑफ साइट है, इन दोनों के बीच में जो भी एंगल बनता है उसी को क्या कहा जाता है, angle of elevation. तो कह रहा है find the height of the tower, इस टावर की हाइट फाइंड आउट करिए बी सी की। देखिए सॉल्यूशन गिवन क्या क्या है वो लिख लेते हैं। A B is equal to 15 metre and angle B A C, B A C is equal to of 60 degree. अब यहाँ पर देखेंगे, देखिए बिल्कुल ये सीधा है, वर्टिकल है, तो ये एंगल 90 डिग्री का बनेगा। तो ये जो ट्रायंगल है ए बी सी, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गई। Now triangle A B C is an is a right angled triangle. A B C जो है एक राइट एंगल ट्रायंगल हमारे पास बनेगी। अब देखिए राइट एंगल ट्रायंगल है तो हम ट्रिग्नोमेट्री का यूज कर सकते हैं। हमने फाइंड आउट करना है यहाँ पर बी सी, ठीक है। अब देखिए जो चीज़ हमने फाइंड आउट करनी है और जो चीज़ हमें गिवन है, इन दोनों में रिलेशन देखें तो हमने एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पढ़ी थी जिसको हम कह रहे थे टेंजेंट, ठीक है, टेंजेंट ऑफ थीटा कह लीजिए या टेंजेंट ऑफ एक्स कह लीजिए। वो क्या होता है यहाँ पर कि ये जो एंगल है इसके ऑपोजिट वाली side, side opposite to the angle divided by side adjacent to the angle. अगर ये आपका एंगल थीटा होता तो इसके ऑपोजिट वाली साइड क्या रहेगी, बी सी, इसके एडजेसेंट साइड क्या रहेगी, ए बी। अब यहाँ से आप देख सकते हैं टेंजेंट ऑफ ये कितना है हमारे पास theta 60 degree which is equal to B C upon A B की वैल्यू कितनी गिवन हमें 15 डिग्री, ठीक है। सो इस यहाँ से हम 15 को ऊपर लेके जाएं, 15 मल्टीप्लाइड बाई टेंजेंट 60 डिग्री, उसको मैं लिख सकता हूँ, उसकी वैल्यू होती है square root of 3 which is equal to B C, which implies B C is equal to 15 into में स्क्वायर रूट ऑफ 3 मीटर। तो बी सी की वैल्यू कितनी आ गई, 15 square root of 3 metre. Clear है? तो इस तरीके के जो भी क्वेश्चंस होंगे वहाँ पर आपके पास हर बार एक राइट एंगल ट्रायंगल बनेगी, ठीक है। जो भी चीज़ आपको फाइंड आउट करवाना चाहता है, जैसे वो ये पूछता कि इस, आ, ये जो आपका टॉप ऑफ the tower था, इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस बताइए, मतलब हमें क्या फाइंड आउट करना होता, ए सी, और हमें क्या गिवन है, ए बी। तो इन दोनों के बीच में रिलेशन कैसे देखते हैं कि हमें पता है अगर ये एंगल है तो इसके एडजेसेंट साइड को जब हाइपोटेन्यूज से डिवाइड करोगे तो आपके पास बनता है कोस। तो हम यहाँ पर यूज़ कर सकते थे कि भाई कोस 60 डिग्री जो है वो इक्वल रहेगा A B, that is side adjacent to the angle, divided by hypotenuse.
कोस सिक्सटी डिग्री वो होता है one by two which is equal to A B जो कि हमने गिवन है और ए सी जो कि हमने फाइंड आउट करना है, which implies ए सी ऊपर जाएगा, ये टू इधर आके ए बी के साथ मल्टीप्लाई ओवर ए बी की वैल्यू है फिफ्टीन, ये हो जाएगा थर्टी मीटर। क्लियर है चीज़ें?